आज है पाँच जुलाई और पाँच जुलाई को भी मौसम ऐसा हो रहा है कि अपर पैन रखा है इस तरह का मौसम हो रहा है हलो आज हम आपको मैं यह रशिया का एक सिटी है पेर्म उसमें थोड़ा सा आपको दिखाता हूं कि समर यहाँ पर कैसी होती है इसे आप यह कह सकते हैं कि पैर्म जो है वो कुछ लोग कहते हैं कि यह रशिया का जो रशिया का नहीं बलकि यूरॉप का आखरी सिटी है क्योंकि इसके बाद जो नेक सिटी पढ़ता है वो है एक्तिरिनबुर्ग और वो एशिया में है तो और कुछ लोग कहते हैं कि यह पहला सिटी है यूरॉप का लेकिन बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर आप रशिया से या पेर्म से जा रहे हैं आशिया की तरफ तो यह आपके लिए आखरी सिटी है यूरॉप का और अगर आप एक्तिरिनबुर्क इदर आ रहे हैं तो यह यूरोप का गेटवे हैं यानि कि यह यूरोप का पहला सिटी है जो आपको पढ़ेगा तो विंटर तो यहां पर भी बहुत अच्छी खासी होती है लेकिन समर का मैं आपको फ़ड़ा सा माहोल दिखाता हूं कि summer में यहां फ़ड़ा सा माहोल कैसे रह यह मेन स्ट्रीट है एक और इधर यह ट्रैक है गार्डन का लोग जहां पर वाकिंग जागिंग भी गड़ते हैं गार्डन की तरह पुरेक्ट रहे गए समर में बिल्कुल अलग एक ग्रीनरी हो जाती है सब ने कुछ ना कुछ हलकी भुलकी जॉकेट हलका भुलका आपर पैन रखा है पांच जुलाई में भी यह हाल है यह बसेज होती हैं यहाँ पर इस तरह की यह बसे स्टॉप है इलेक्ट्रिक स्कूटर्स आपको जगे-जगे मिल जाएंगे यहाँ पर आप इसकी अप्लिकेशन से इसको ओनलाइन पैमेंट करके उठाओ जितनी जर्गिले चाहिए अप्र कहीं भी इसको छोड़ दो यह हॉलिडे इन का होटल है यह उसके पास में बिजनिस सेंटर है और यह पार्क है इदर है यह रास्ता भी सेंटर सिटी की दरफ जा रहा है यह समार होती है यहां पर आप देखनें इस साल तो बिल्कुल ऐसा हो रहा है कि कोई भी आपको बिना जॉकिट यह बिना आपर के नहीं मिलेगा यह यहां का सबसे बड़ा एक रीटेलर है लेंता इसकी ब्रांचेस के लिए आपको पुरी ग्रोसरी ग्रोकरी सब बिल गयाती है इसमें पुरी स्मार्ट शॉपिंग है स्मार्ट शॉपिंग का हो वीशन में लगांगा भी आप देख लेना देखे जिस वैसे मैं भी निकल रहा हो न यह इसपेशली बनाया गया है क्योंकि इदर एक बिल्डिंग का कंस्ट्रॉक्शन चल रहा है तो यहां पर भी ऐसे बिल्डिंग के कंस्ट्रॉक्शन चलते हैं न तो यह ऐसे सेफ वाकिंग पायद बना देते हैं तो यह देखिए यह बिल्डिंग का कंस्ट्रॉक्शन चल रहा है ताकि कुछ भी रेत वेत वह गिरे नहीं लोग जो जाने वाले हैं सडक से उनके उपर फ्रूट्स वाल है यहां पर भी आ जाते हैं जगे जगे पर फ्रूट्स और वेजिटेबल्स यह देखिए यह पूरा यह जो पूरी लाइन है इधर कार वगेरा एलाव नहीं है इस तरफ यह देखिए स्कूडर आपको यहां पर जगे जगे आपको मिल जाएंगे यहां पर सब आपको कोई भी एक भी आपको खलकी फुलकी थोड़ी सी जोगर्ट को जरूर मिलें आपको आपको इंडियन्स का यह अलगी रैस्पक्त है यहां राशी जोगर्ट को आपको आपको इंडियन्स का यह अलगी रैसपक्त है क्राश्या में इंडियन्स का यह अलगी रैस्पक्त है समर्भ यहां के किटा था क्योंने धर्ैस्पक्त है सिट्रॉड है इसाइम लोकेशन है विंटर में इस तरह का माल रहता है आपको आपक्तृट करह इसमें सेंटर में गार्डन है और दोनों तरफ वे है अच्छा है आइडिया दोनों तरफ इदर से और ये वीच में गार्डन है यहां के यहां का जो अच्छी लगी वह में भी आपको दिखाऊ हुगा इसकी खासियत यह कि यहां पर जितनी भी बिल्डिंग्स हैं जो भी रेजिदेंस बिल्डिंग्स हैं यहां पर उनमें से किसी भी रेजिदेंस बिल्डिंग्स का जो एंटरेंस होगा वो में रोड पे नहीं होता वो किस तरीके से यहां बना जाती है वो मैं भी आपको दिखा कहीं भी आप जाएंगे देखिए मैन रोड पर आपको इस तरहां से ऐसे दुकाने ही मिलेंगी चीक है ना तब मैं आपको दिखाता हूं कि बिल्डिंग्स के कैसे बनाते हैं अब इस मैन रोड पर भी जितनी भी आपको बिल्डिंग्स अभी नजर आएंगी उनका किसी का भी एंटरेंस जो है वो मैन रोड से नहीं होगा रेजिजिजंस बिल्डिंग्स की बात कर रहा हूँ मैं यह आफिसे वागेरा की बात लगी यह तो आफिसे उन जो सामने दिख रहे ही है बारिश जैसा हो रहा है ऐसा लग रहा है कि बारिश आ सकती है कबूतर तो यहां के भी वैसे ही है बच्चों के लिए है छोड़ी छोड़ी सी कारें रखी हुई है इसे हम कहते है गुड़ी आ के बार इसका विंटर का व्यूव इसी गारडन का विंटर का वीडियो जब आप देखेंगे तो आपको लगे गए नहीं कि यह सेम ही गारडन है चैनल पर वीडियो देखना आप विंटर वाला स्कूटर्स तो यहां आप को जगे जगे मिल जाएंगे याँ जब चाहें यहां से जाहें उठालें आप में आपको पाते हैं आपको प्लाडन होगे तो आपको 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 सूरज है तेजी पर लेकिन क्रिवी इतनी तेजी नहीं है फाइटर बार चल रहा है ना भी फाइटर जाते है यहां पर यार हाइट बहुत अच्छी होती है लड़कियों की भी हाइट जादा तर यहां पर बहुत बढ़िया मिलती है यह जो विल्डिंग वीजे ना सामने है यह है सिर्क यानि की सरकस की विल्डिंग है यह यह इस शहर में अभी भी आते हैं बहुत जबर्दस सरकस आते हैं तो वह यही आते है बेरी एन फ्रूट्स चेरी यह वह सरकस की बिल्डिंग यहां पर भी आपको यह स्कूटर मिल जाएंगे हाइट कुट्टे देखो आप कितने जबर्दस्त हैं दो हाँ तो जो चीज में आपको दिखा रहा था जैसे यह मैं रोड है है यह विल्कुल मैं रोड आपको दिख रहा है ओपन कार समर वाओ यह मैं रोड है अब इस मैं रोड पर रेजिदंस बिल्डिंग देख रही हैं आपको राइट यह रेजिदंस बिल्डिंग लेकिन इन बिल्डिंग की एंट्री का आपको गेट मैं पर कहीं भी नहीं मिलेगा मैन रोड पर जितने भी होंगी वह सारे सब दुकाने तो अब इनकी एंटरंस कैसे होती हो आपको दिखाता हूं जैसे कि यह रास्ता बनावा है एक ठीक है यह यह आगे वाला आपको दिखाता हूं पहले आपको जैसे हैं अब यहां पर तो यह दुकाने मिलेंगे आपको सारी सीधा ठीक हो पर रहे रेज़र्स बिल्डिंग से नीचे दुकाने यह फ्रूट्स तो यह ना तो यह नीचे तो आपको सारी दुकाने मिलेंगी ठीक यह सब दुकानों की एंटरंस हैं तो यह अक्सर जो बिल्डिंग बन थी ना सारी मतलब तक्रीबन सभी उनका जो यहां का जो आर्किटेक्ट्र है वो ऐसा है कि यहां में रोड पर आपको उनकी बिल्डिंग का एंटरंस गेट नहीं मिलेगा ठीक है अब वो कैसे मिलेगा अब मैं आपको बताता हूं जैसे विल्डिंग्स बनीवे सारी है रेडिजेंस हैं यह रस्ता अब अंदर जा रहा है यहां से जैसे अब अंदर चलते हैं यह रस्ता इदर से अपन अंदर आएंगे यह देखा आप जब अपन इदर अंदर आएंगे तो फिर इधर आपको स आपके एंट्रेंस मिलेंगे इंधर आपको यह गेट्स मिलेंगे इंधर आपको यह अंदर जाने के गेट्ट मिलेंगे आपके बहार आईएं तो यह आप मैंन रोड पर आ गए मैन रोड पे दर तो सब आपको दुखाने ही मिलेंगी जैसे ये उपर, ये मैन रोड है, ठीक है न, ये उपर बिल्डिंग्स है स्ट्रीट आर्ट तो ये एक्चली करते हैं, ब्लॉक की तरह बनाते हैं, बिल्डिंग्स सारी, अब आप अंदर जाएंगे उदर तो फिर जितनी भी सारी विल्डिंग्स उनके अंटरंस गेट उधर होंगे, वहाँ पर, जैसे अब ये जितनी भी विल्डिंग्स आपको दिख रही है, तो इनक यहां से अंदर जाएंगे, जो आप अंदर जाएंगे, तो यहां आप अंदर आए, यह देखिए, सारी बिल्डिंग्स के, यह देखिए, यह बिल्डिंग्स के एंटरंस गेट्स है, यह सब इस तरफ हैं, वहां बाहर की तरफ नहीं है, बेक साइड गे, यह देखिए, सारी बिल्डिंग के 2020 है एंटरन्स कट या बच्चों के लिए थोड़ा सा गार्टन मिल जाता है यह भी इस बिल्डिंग का एंटरन्स कट लेकिन यह अच्छी टेकनिक के अच्छा एडिया है कि मैं रोट से यह देखिर इस पी जितनी बिल्डिंग से सबके एंट्रेंस सिधर से हैं मेन रोट से आपको नहीं मिलेंगे यह स्ट्रीट के राती है दुरूजबा देकि समर में यहां फ्रूट्स और वेज़ेटेबल्स के लिए लग जाती है प्रूक्त वरी अे मशेट फिलॉप अगरा भिपेश्टें ॥। फ्लॉवस्वाइव होनसे प्लॉड अवगरा भिएश hijos में यह बैच है कि मश्रूम청 गलेखु थे हैं यह वेश्टन वक कै गुंच हमनगे ही वेश्टन के क्या तो वंगने देखो हमना करताय। यह बैच्छा मश्रूम वास्त यह सिटी ट्रांसपॉर्ट यह कि स्टॉपिंग यहां से सब जगह की बसेज मिलती है यह समर में माहुल रहता है यहां का इक बार में एक जिन नEtष्ट वीडियो में बनाऊolie के अकसर लोग कूशते हैं कि रश्यामें इस्ट्रीचت वीडियो में दे खुछत के घूटन नेच्स वीडियो में अखनल क बात से रहते हैं अधिया करते हैं स्ट्रीच फूट वेजिटेबल्स हैं वाकर की यहां सेल कर दे हैं तर्बूस पड़े तोस वेज़े सेल कोुमीर झाल वेजिटे वेजिटे एक वेजिटे हैं एक सबीस रभाइबले बेइन बेश सेल करें रुसा प्रूवला वाकरी शोस वहेजि़िसानी प्राव प्रूवला वाकरी यहां रभब सेल कंड बार्बूस है यह थोड़ा बहुत आज हमने देखा अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अगर आप ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और मेरी लास्ट वाली पोयम अगर आपने नहीं देखी थी तो उस पोयम को भी देखिए औ और बताइए कि आपको कैसे लगी